नमस्कार वनस्पती व्रुद्धी अने विकास आ प्रक्रण्ना भाग बेमा आगडवती मित्रो भाग एक मा आपने चल्ले वनस्पती मा वीभेदन नी व्याक्या समझा हवे जो ये निर्विभेदन जीवन त विभेदीत कोशो के जहो केटलिक परिस्थितितियों मा विभाजननी क्षमता गुमावेज ते पुनोह प्राप्त करी शकेज आ गटनाने निर्विभेदन कहेज तो आ व्याक्याने समझवा माटे आपने वनस्पती नी आंत्रिक रचना ज्वी दड़ी प्रक्राणनी आंत्रिक रचना जे आपने अगावना प्रक्राण मा भणी चुकिया ची एना पर जरानाजर करिये तो आ व्याक्या आपने सरल्टाथी शमझी सकेज निर्विभेदन नी व्याक्या मा करूँ छे ते प्रमाणे कि जीवन्त विभेदीत कोशो जे किटलिक परिस्तित्वीमा विभाजन्नीक शम्ता गुमावेज अने ते पुना प्राप्त करी शके तो आ आंतरी करत्ना मा तमें जोई शको क्या आम रोदु तक पेशी नो बनेलो भाहियक कि जे जीवन्त विभेदीत कोशो नो सम्मूझ अही देखाता मज्जा किरणो ए मज्जा कीरणों पन जीवन्त विभेदित कोशोनों सम्मूझे आ जीवन्त विभेदित कोशोनों जे सम्मूझे एक केटलिक परिस्तेतीमा आम तो एने विभाजनिक शम्ता गुमावी चुकेली चे परन्तु जरूर पड़िये एक फरीपाचा विभाजनिक शम्ता मेडव अने नवा कोशों मेरवानाज जमके अहीं आ कोशो आएक पट्टी बताऊंचुं आ मुर्दुतक पिश्णीना समानतर गोठवाईला कोशो निया पट्टी ए त्वक्षेधा बनावेज अने त्वक्षेधा त्वक्षेधा त्यार पची बहार नी तरफ अने अंदनी तरफ बनने बाजू नवा कोशों मेरो करेज आ अंधनी तरप्पण नवा कोसोनू उमेरो करेज बहानी तरप्पण नवा कोसोनू उमेरो करेज अने जहने आपणे त्वक्षा अने उप त्वक्षा तरीके उड़कियेज तो अहीं आपणे जे समझवानू छेते के आम रुद्धतक पेशीनो जे कोसोनो जे समू हतो ए आम अल्रेडी विभेधी थातो परन्तु जरे द्वित्यक पुरुद्धी थवानी जरूर पड़ी त्यारे आ कोसोना समूहनाच कितला कोसो फरीपाचा विभाजननो गुण केडवेचे औने नवा कोसो उमेरेज तेज रिते अहिया जोए आ पुलिय एधाज आ पुलिय एधाने समांतर आवेला मज्जा किरणना कोश अने आ मज्जा किरणना कोशो ए विभाजननो गुण धाराण करेज जेने आपने कईसूं आन्तर पुलिय एधा आ अन्तर पुलिय एधाजे बने छे ए विभाजननो गुण धरावेचे औने आने समांतर गुठवाएने पूर्ण एधा वलाई बनावेचे औने एपन बहानी तरफ जे नवा कोशो उमेरेचे अंदनी तरफ नवा कोशो उमेरेचे तो आ बन्ने स्थितिनी अंदर एक कॉमन बाबत ए आवेचे क्यारिते ए विभाजन पामी चुके लाहता परंतु द्वित्यकृद्दीनी जरूर होवाती आ कोशो फरी पाचा विभाजन नो गुण धरन करेचे अने एनने आपड़े कईशू निर्विभेदेन त्यार पची एक बीजो शब्द छे पुनर विभेदी एनी व्यक्ष्या जो ये तो केटली क्वर्धन शिल पेशियो के जे विभाजन ख्षम बनी कोशो उत्पन करेचे के जे फरी थी एकवार विभाजन निक्षमता गुमावे छे परन्तु विसिष्ट कारिय करवा माट्टे परी पक्वा बनेचे एने पुनर विभेदी कहेचे तो आ आनी समझुती पन अही थी जागडवदारिये तारो के अंदनी तरफ आ नवा उमेराईला कोशो अवे ए फरी पाचा ए विभाजन नों गुन गुमावी देशे औने ए बनावसे द्वित्यक जलवाहक अने बहानी तरफ उमेराईला नवा कोशो ए पन विभाजन नों गुमावी देशे अने ये बनावसे ध्वित्यक अन्वाहक तो आ रिते ध्वित्यक जलवाहक अने ध्वित्यक अन्वाहक रचाईला कोशो के जे अत्यारे व्याख्यामा कईव छे रिते के किटली क्वर्धन शिल पेश्रीयो विभाजन ख्षाम बनी कोश उत्पन करे फरी थी एक वारी विभा आपड़े जोईशूं विकास विकास एटले के जह मा एक सजीव ना जीवन चक्रमा आवनारा बद्धाज परिवर्तों नों सामेल हुए अने बिजांकुरंटीले ने रुद्धावस्ता सुधी में जुवाम मड़े अवे आम जोआ जोईए तो कोई एक सजीव ना जीवन चक्रमा आवेला आ बद्धापरिवर्तों नोंने आपड़े के विल्धे मुल लविये तो के अंकुरं थाए वनस्पतीमा अंकुरन थाई त्यार पची कोश्विभाजन थाई कोश्विभाजन थाई त्यार पची कोश्विस्तरन थाई कोश्विस्तरन थाई विस्तरन थाया पची कोश्विभेदन थाई कोश्विभेदन थाता वनस्पती त्यार पची पुक्तस्तिती प्राप्त करे अने पुक्त स्तिती प्राप्त करवा दर्मियान ये पोताना पुर्ण अंगो परण, पुष्प, फर, बीज वगेरे धारण करे अने अंते ब्रुद्ध बने अने ब्रुद्युपाम। तो आरीते वनस्पती जीवन चक्र आए एक अंकुरण थी लएने एना मृत्युप सुधीना घटना क्रम मा गोठवायलू होई छे अने एरीते आपणे इने व्याख्याने फरीपाचु जोई तो विकास इटले के जेमा एक सजीवना जीवन चक्रमा आवनारा बद्धाच पर त्यार बची एक शब्द छे प्लास्टी सीटी जेने गुजराती मा आपणे कैसू सुगट्य था वनस्पतियो परियावरन प्रत्यनी प्रतिक्रिय आपफा विविद परिपतने अनुसरे छे के जीवनना विविद तबक्कामा विविद स्तरनी संरेतना बनावेज आक्षम ता एटले नी प्लास्टी सीटी अथवा तो सुगट्य था अवे ए आपणे की विरिते समझे तो एना माट्य आपणे बे परणों ना उदाहरणों जोई एक छेल बटर कप बटर कप स्थलज अने जलज बनने स्थिती माँ एना जे पढ़न रतना छे एने तमे अवलोकन करो इटले तमने आ स्थिती नी समझ पड़े आपण बटर कप ना परणों जे अने एक बीजी ज एनी स्थिती बताओं आतमे जो आपण बटर कप ना परणों जे एकमा आरी ते पातला तातना जेवा अने आमा एक फेला इला परणों पत्र सा थे ना तो आज ए स्थिती छे ए बटर कप मा स्थल जमाध्यमा जुआ मड़े जे अने जहरे ते पाणी मा होई ते जल जस्तिती मा आप्रकानी जुआ मड़े ते जरीते एक विजु लार्क्स पर लार्क्स पर मा लार्क्स पर के जे पोताना तरुण वस्थाए तरुण वस्थाए मात्रा आप्रकाननु एक साधू परणो धरण करेज परन्तु पुक्त वस्थाए एज पर्ण पत्र आरिते पत्रों मा भेचाएज अने नो विस्तार वदारेज तो जीवन ना जुदी जुदी परिस्थिति ये जुदा जुदा वस्थाट मा अने जीवनकाल ना जुदी जुदी वए एपोताना स्वरूपो मा चेंज लावे चे परिवर्तन लावे चे अने आस तीतिने आपने कई सुँ गट्यता अथवातो प्लास्टिसिकी हवे वनस्पतिना विकास ने व्रुद्धी तेमज भीवेदनना सर्वाळा तरीके मानवा मा आवे चे वनस्पतियों मा आ विकास तेना आंत्रिक अने भाहिय एम बन्ने प्रकानना परिबडों द्वारा नियंतरी थोई चे वनस्पतिनू आंत्रिक परिबड एटले एक्तोयनू जनिन अने साथे साथे एना कोशिय अने कोश भाहिय भागों मा सर्जाता अंतहस्त्राओ जैनने आपने प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स वनस्पति वृद्धी नियामको तरीके उल्खी सुँ अने भाहिय परिबड तरीके ना पर असर करता भाहिय गटको छे तो ए वनस्पति पर आंत्रिक परिबड़ो औने भाहिय परिबड़ो ने आपने विचारिये आंत्रिक परिबड़ो मां अंतह कोशिय अंतह कोशिय यले के जे वनस्पतिनी कोश रेतना नी अंदर आवेलू छे जे अनू जनीन द् प्रोथ रेगिलेटर्स तरीके पन आपने उल्खी सक्किए। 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 एक स्थाने थी स्त्राव पामी ने ए त्यार पची वनस्पतिना अन्य भागो उपरपण ए पहुचता होई छे। प्रोथ रेगिलेटर्स तरीके पन आपने उल्खी सक्किए। आप रुद्धी नियामकोनू लिष्ट अपनी समक्स मुक्यल छे। जे मां इंडॉल सहियों जनों तरीके ओल्खाता इंडॉल एसिटीक एसीड के जे वनस्पति मां एक कुद्रती ओकजिन तरीके सांस्दे सिट पामे छे। बीजा एडेनिन ना व्युत्पन तरीके फर्फिराइल एमिनो, प्यूरिन, काइनेटिन ये प्रकार ना अंतहस्त्राव छे। त्रीजा एपसेसिक एसीड जे केरोटिनोईट्स ना व्युत्पन मां थी सरजायल। चोथा नम्बन ना टर्पेंस तरीके उडखाता जिब्रेलिक एसीड अने पाचमो इथिलिन के जे एक वायुरूप बाश्पसिल अंतहस्त्राव छे। आ अंतहस्त्राव आ पाच जी अंतहस्त्राव वहिया दर्शावेला छे। इए अंतहस्त्राव मां अपड़े बेविभागो करीश रक्ये। आप एकीना जे त्राण अंतहस्त्राव छे। इंडोल सेयोजन, इलेके ओक्जिन, ग्रूप, बिजु काइनेटिन, अने तीजु जीब्रेलिन, आ त्राण अंतहस्त्राव व्रुद्धी प्रेरक अंतहस्त्राव छे। इन अन्त्राव व्रुद्धी प्रेरक अंतहस्त्राव तरीके अन्तहस्त्राव शे। पांच अंतस्त्राव माथी त्रण अंतस्त्राव ओक्जीन, जीब्रेलिन अने साइटोकाइनिन ये व्रुद्धी प्रेरक अंतस्त्राव तरीके अने एप्सिसिक एसीड अने इथिलिन व्रुद्धी अवरोधक अंतस्त्राव तरीके वनस्पतीमा व्रुद्धीनी प्रक्रि अगजिन अंतस्त्राव नी वनस्पती पर असरो आपड़े जोई ए पहला अगजिन अंतस्त्राव केवी रिते समसे सितकरी ने मेड़वायो एनी थोड़ी भूमी का जोई तो चार्ल्श डार्विन अने एना पुत्र फ्रांसिस डार्विन ने केनेरी गास मा एनू ब्रुणाग्र चोल ए ब्रुणाग्र चोल ने प्रकाशनी दीशा माज वलतू जोई तो एनू आ ब्रुणाग्र चोल नो जे अग्रस्त बाद ए शा माटे प्रकाशनी दीशा माज वले छे एनू कारण श्योज़वानू एमने प्रहितन करे तो आ स्थान येमने एक रसायन नी हजरी जणाई औने ते रसायन ये बीजू कसु नहीं ये अतु ओक्जिन त्यार पची आफटेबली वेंट नामना विजनानी है आ अंतस्त्रावने जवना परिविश्टक माथी इलेके एना ब्रुणागर चोल माथी येमने अलग तार्वियो फडबली और जिन सवप्रथम केवी रिते मेडवायो तेनी एका नानी वारता हाती हवे एनी असरोनी वाद करिये तो ओक्जिन सामान्य रिते प्रकाण तेमज मुलनी वृद्धी पामती टोटना भागे उद्बवेज औने तेहां थी तेनो वहन कार्यस्थाने थाए जे तो ओक्जि दर्सावता भागो जे बनस्पति अक्षनी लंबाई प्रेर्वा माटे अगत्यना जे तो आस्ताने ओक्जिन सवथी वद्धारे प्रवाण मा सरजातो होई जे औने त्याहां थी पची अन्य पेश्री तरफ हैने ये स्प्रेड ठाई जे त्याहां थी ये अन्य पेश्री प्रस्रेज ओक्जिन जेवके इंडॉल एसिटीक एसिड तैमाज इंडॉल ब्यूटेरीक एसिड अने नेप्थेलीन एसिटीक एसिड अने 2,4-D अहीं जे चार नाम आपेला जे ये पईकी बे ओक्जिन इंडॉल एसिटीक एसिड अने इंडॉल ब्यूटेरीक एसिड आ ब जरे नेप्थेलिन एसिटीक एसिट अने टूफोर्डी आब एजी ओक्जिन छे ए ओक्जिन आपणे कुरूतरिम रिते लेबरेटरी मां संसले सित करेला छे अने ते थीते मानाव निर्मीत ओक्जिन तरीके पंड ओल्खी शक्याई ओक्जिन नी अन्य असरोनी वाद करिये तो ते प्रकाणना कापेला भाग के कलम मा मूल निर्माण माटे मदद रूप थाई छे औने वनस्पतिना प्रसर्जन माटे व्यापकरीते उप्योग मा लेवाई छे मित्रो वानस्पतिक प्रजनन विशेतमे जानों छो तो वानस्पतिक प्रजनन मा अपने कटका कलम पद्धती के जे मा मूल के प्रकाणना योग्यमा अपना टुकडा करीने तेने भेजवाडी जमीन मा अपने खुपावी दैए तो तेना जमीन मा रहला भाग मा थी मूल सर अविबधी वनस्पतियों मा आपने आ प्रकार नी बद्धती अपनावता होई एची है। त्यार पची ए पुतानों अन्य व्रुद्धी विकास पन खूब जड़पती करी शके अने आपने हेतु पुर्वक उगाडेली वनस्पतिनों खूब जड़पती विकास थाई अने आपने पुष्प अने फॉल प्रापती थाई शके। अने आपने बज़ार माँ जरे पुष्पनी मांग होई त्यारे होगजिन छाटी ने जड़पती पुष्प सरजन मेडी ने आपने आर्थिक फाईदों मेडी सके। अनानस मा ते वनस्पतिना परणों तेमाज फळणे वहला खरी जता अठकावे। परण्तु जीर्ण तेमाज परिपको परणों अने फळणों ये पतन परण परेरेज। येले आरीते बनने एकज वनस्पति मां विरोधाबासी बनने असरों पन उक्जीन सरजी सकेज। मोटा भागनी उच्चक अक्षानी वनस्पतियों मां अग्रकली का पाश्वकली का नी वृद्धीन अवरोधे। आ गटनाने अग्रिय प्रभाविता कहे छे। तो आ उक्जीन जे छे ए अग्रिय प्रभाविता प्रेर्णारों एक अंतहस्त्राव छे। वनस्पतिय अक्षनी लंबाई मां योग्य वधारों नो थतो होई तो ते उक्जीन चंडकाव करवा थी आपने एनी लंबाई मां वधारों करी शक्या छे। औक्जीन अफलीत फडविकास ने पन प्रेरे जे। धाखला तरीकेट टामेटा। अफलीत फडविकास एतले के फलनी उत्तेजनश ना वगर फलनु निर्मान ठव। फलनी उत्तेजना वगर जेरे फलनु निर्मान थाए। त्यारे एवा फ razón मां बीज होता नती। आम सामन्य रिते बीजवगर ना फोल ए आपणा माटे फायदा कारक चे बीजवगर नी ध्राक्ष बीजवगर ना टामेटा बीजवगर ना रिंगन अवा घणा बदा शाक बजी अने फोल आपणे अजे मिलवी सक्किया चे तो ए पन आ प्रकान ना अंतस्त्रावना छंड का ने काराणे तो आउँ बीज रहित फोल मिडवा माटे और फोल इत फोल ना विकास माटे आपणे उग जिनन उप्योग करिशक्किये त्रून नासक तरीके पन तेनों उप्योग थाए ए निंदन नाशक मन छे अने निंदन नाशक होवा थी आपणे खेतर मां उगी निकल् जरूरी वनस्पती उगे छे तेनों आपणे नाशकरी शक्किये त्रून येज मुद्धा पेलो छे के 24D जे मानम समस्लेसित उगजीन छे ए बहडा प्रवण मां ध्वी दड़ी निंदन नों नाशकरे छे परन्तु परिपक्व एक दड़ी वनस्पती पर तेनी असर थत्त की नथी औने तैनों उप्योग माडियो द्वारा निंदन मीहिन लौन्ने तैयर करवामा थाए छे त्वारी ते ओकजीन जे जे छे ए ओकजीन नों निंदन नाशकरी तरीके पण आपणे उप्योग करी सक्के ओगजीन जलवाहक ना विभेदन्नु नियंत्राण करवामा अने कोश विभाजन मापणे मदद करे छे एले कोश विभाजन प्रिरवामापण एनी मदद लाई शेकी त्यार पची मित्रो विजो अंतस्त्राव छे जीब्रेलिन जापानीज विग्णानी इए करोसोवा नामना विग्णानी आ जीब्रेलिन आपणने शुराप्यु छे आ जीब्रेलिन पाचलनी कईक स्टोरिय वी छे के जापानमा डांगर नी खेती करता डांगर ना अमुक प्लांट्स बाकी ना प्लांट्स करता कूप सामन्य रीते लंबाय मा वध्या खुब वधारो थे आंतरगांठो लांबी थाई गई पीडा पड़ी गए एना परण अने वृद्धी दर्मियान लंबाय मा वधारो जो आमड़े ओ सामन्य अने एना उपरद आणा पड़ नहीं आवे तो आप आचलनू कारण शोद ता एवुँ खबर पड़ी के जीब्रेला नामनी फूग ए फूग तेया थती ती अने एमा थिया एक स्त्राव थतो अन ते स्त्राव एटले जीब्रेलिक एसिड अने तेनी असर हे ठल आवी कहीं खास्यत्वाड़ी वनस्पति हो जो अमल टिती त्यार पचिती गणा बदायना फॉँ जीब्रेलिक एसिड वान टू त्री प्रकान शोद आया तो ए जीब्रेलिक एसिड नू आपड़े वनस्पति बरसू असर चे ए जोई जीब्रेलिन अन्य प्रकाने एक प्रेरक प्लांट ग्रोथ रेगुलेटरस चे शोथी पन वदू जीब्रेलिक विवित सजीवो माती प्राप्त थाया चे फूग अने उच्च कक्षानी वनस्पति मा पण ने नोंधाया चे अने एने जीए वन जीए टू जीए त्री ए रि लंबाई वधर्वनिक शम्ताधरावे चे जेती द्राक्सनी दांडीनी लंबाई वधर रिश्रकाया अने उप्योग मा लई सक्किये सफर्जन जेवा फ्लनी लंबाई अने आकारमा अने तेने योग्य सुधरो करवामा पण उप्योगी चे जीब्रेलिक एसीड व्रुद् पतन थाए अने परिणा में खेडूतने जेरे फडाव रुख्ष एने करेला होई तो गणी बदी खोड जती होई परन्तु जिब्रेलिक एसीड छाटी ने एने लांबा समय सुधी व्रुख्ष पर राखी शकाई अने मार्केट मा जेरे खरेखर एनी मांग उपजे ते वक र्मा ऑल्टीं क्रिआविदी जऴब्लपी बनावा माटे ठाये अने मालटीं क्रिआ क्रिआ विदी एटले के धन्य ने पलाडी साहरी मोई अने फो एकड़ाकुतला म्ते हिट तो चीसदैं अन्यों, परिणा, करिणअ किन इने जीब्रे ङद शाट्चा. वतार्ण वुपषेरिवाव, अने जे गुलाब वत प्रकुलुती धरवोती वनसपति हो Santo येटले के गुच्मा जमके कोबीज ना परणों गुच्मा निकड़े आम गुलाबनी पांधड़ी ओजे रिते गोठवाईली होए रिते पचि बीट अने अन्य वनस्पती मां बॉल्टिंग क्रिया विदी मां ये अगत्याना छे अने बॉल्टिंग करिया विदी एटले के पुस्प सर्जन पहला एनी आंतरगांठनी लंबाई मा वधारो करी लेवाईज जेती करीने वधु कक्षकली काओ तैयार थाए अने वधु निपज मेड़ी सकाए वधु उत्पादन मेड़ी सकाए साइटोकाइनी साइटोकाइनीन अंतहस्त्राव एवनस्पती माटे सदाहरीत अंतहस्त्राव छे अने एपण व्रुद्धी प्रेरक अंतहस्त्राव छे अने आ व्रुद्धी प्रेरक अंतहस्त्राव वनस्पती पर व्रुद्धीनी प्रक्रियाने प्रेरे छे अने तेथी एपण व्रुद्धी प्रेरक अंतस्त्राव तरीके उलखाये छे अने एनी सोधंगे नी बात करिये तो एपस फुग नामना विग्णानी जरे टीस्यू कल्चर मा तमाकुना प्रकाणने लईने एनू कैलस तयार करता था त्यारे एमने जरेव के तमाकुना प्रकाणन मा थी क्यालस बनावा माटे मात्र ओगसीन नो समवर्दन मध्यम मा अपणे एने उचेरी तो एटलू धर्यू सफर्टा मरती न थी परन्तु एनी साथे अन्य वाहक पेशियोनू सत्व इस्टनू सत्व के पच्छी नाडियननू दुग्त एनू प्रवाही ए बद्धाने साथे उमेरवामा आवे तो प्रव कुप सफर्टीते थाई छे अने खुप सारू परिणाम मोले छे पच्छी ए सुद्व में के तो पच्छी दारो क्या नाडियननू पाणी एनू मलाईदार पाणी एनी अंदर एव तेशुं छे के जे एनी व्रुद्धी नी प्रक्रियाने प्रेरे चे अजिननी साथे एने एड़ करवामा आवे तो सामाट्टे TCU कल्चर खुप सफर्टाए तो ए शोदता शोद आयो के एनी अंदर जे कहीं छे ए आ काइनेटीन छे अने ते थी ए आम तो सवप्रथम हेरिंग मातली ना शुक्रकोस माथी अलगतारवा माविव परन्तु वनस्पती मा आम जोई है तो वनस्पती मा कुद्रती रिते साइटोकाइनीन छेद नहीं पन्तु शाइटोकाइनीनी असर जेऊ काइनेटीन ए आ नाडियनना पाणी अन मक्काइना दाना माथी अलगत करवा माविव तो एनी असरो जोई है साइटोकाइनीन कोसरा स्विभाजन पर विशिष्ट असर धरावे छे अने ते काइनेटीन स्वरुपे स्वयम विखंडन निया पदार तरीके हेरिंग मातलीना सुक्रकोषना डियेने माती संसुधन पामेल जी अही तमें आटैली टोप पर जोई सको छो काइनेटीन वनस्पतिमा नैसर के कृते प्राप्य न थी नैसर कीक पदार तरीके साइटो काइनीनी शोद मक्काईना बीज देशेस अने नाडियनना दूद माथी जी हेटीन स्वरुपे ए थायेली जी नैसर कीक साइटो काइनीन वनस्पतिना एवा प्रदेसमा समसर सित थाए जे के जहां त्वरित कोश्वी भाजन थाएजी अने त्वरित कोश्वी भाजन थतो होई तेवो भाग इटले मूलनी टोच अने विकाशिल प्ररोह कली का तरुन फर वगेरे के जहां साइटो काइनीन खुब सक्रिय रिते स्तराव पामतो होई अन्तिहाथी आपणे एने अलग तार्विशक्की आसीवाई साइटो काइनीनी अन्य असर जू तो ते नवा परण, हरितकन, प्रहरोहनी पाश्व व्रुद्धी, अस्थानिक प्रहरोहना सर्जन मां मदद रूप थाएजे अने एरी तेनी शाखाओ मां व्रुद्धी करी शकाए अग्रिय प्रभाविता माथी पन मुक्ती अपावे, इले धरो के कोई वनस्पती लंबाई माज वध्या करती होई अने पाश्व कली कावनों विकास अलपत हतो होई, तो साइटो काइनीनों छटकाव करवा थी अपने मां कक्ष कली काना विकास ने प्रेरी शक्ये, अने वनस्पती ने शाखित बनावी शक्ये, मिक्सिमम जेती करी ने फळाव जड़ो होई तो अपने तेवां खुब बदारे लाभो मिर विशक्ये ते पोशक द्रवयना वित्रणने प्रेरे चे, दिना थी परणो पतनने धाड़ी सकाएचे अने वनस्पती माई हरीत द्रवयने जालवी राखेचे, परणो पतनने अठकावेचे अने एटला मां टेक ए वनस्पतीना सदा बहार अंतहस्त्राव तरीके पण एने गणी शकाए इथिलीन इथिलीन ए एक सरण बास्पसिल अंतहस्त्राव छे इथिलीननी वाद करिये तो कजिन से एने शोध्यों छे इथिलीन अने जरे संत्राने अने केडाने काचा केडा अने संत्राने जरे साथे राखवामा आवेला त्यारे आ संत्रा साथे राखता एक काचा केडा त्वरित खूब जडब थी पीडा बनीने पाकी जता जुया अने तेथी जो के संत्रा साथे रांक वा थी, केम एजड़वथी पाकी जाएंगे, तो संत्रा माती कोई केवो रासानिक स्त्राव थतो होई, अने एचे टेपेला काचा केड़ा पर असर दर्सावेंगे, अने ये स्त्राव एटले इधिलीन, इधिलीन एभाष्वपसिल अंत अस्त्राव छे अने संत्रा साथे रागता एक केडा जे जड़ब थी पाकी जाई जे तेनु कारण एमा थी उद्भवतो आरासा हैं अने एरी ते एनिशोद कजिन्स द्वारा थाई तो इथिलीन वनस्पति पश्णू असर दर्शावे जे तेनी असरू जेई इथिलीन एक सरल वायूरूप प्लांट ग्रोथ रैगुलेटर्स छे ते जिरन पामती पेशी अने पाकेला फॉल्डवरा वधारे प्रमण मा संसलेशन पामेजी कराण के इथिलीन एक व्रुद्धी अवरोधक अंतहस्तरावत छे अने परिपक्वा भागो मा वधारे स्थान पामेल जे इथिलीन वनस्पतीनी अनुप्रस्त के समक्षिती व्रुद्धी अक्षोनी जाडायमा वधारो अने द्वी दड़ी बीजना बिजांकुरण मा अग्रिय प्रवर्धमाई सम्रतना पर असर पहुँचाडे जे अगेनी बीजी असर छे ते मुख्यत्वे परण और पुष्प मा जिर्णता तेमाज पतन ने प्रेरे छे और फढ़ पकवामाँ खुब असर कारक छे फढ़ पक्रियादर मियांते स्वासंदर भदारे छे आपने मार्केट मा जोहिये छे के हजी सुदी फल नी परीपक्वतानी सिजन रूतु आवी ना होई छता पर आपने फाकेला फड़ो मड़े तो तेमा इथिलीन नो फाड़ो होई छे फल ने पकावों इथिलीन बीज औने कलीकानी सुसुप्तताने तोड़े छे मक फड़ीना बीज मा ए अंकुरन नी शर्वात करावे छे औने बटाटामा ग्रन्थिलनू अंकुरन पणे प्रेरे छे इथिलीन नी बीजी असर डांगर पर जोए तो इथिलीन उंडा पाणी मा डांगर ना छोड मा अंतरगांट परण दन्नी लंबाई मा लंबाई प्रेरे जेती करिने खूब वर्साद पड़े औने डांगर नी क्यारियो जो पाणी थी भराए जाए तो इनी सडियो इनू प्रकान ए पाणी मा डूबी जतो नथी औने पाणी ना प्रभाहमा ए डांगर नो पाक पड़ी जतो नथी औने सीधो रह सके जे तो इथिलीन ए रिते मद प्रहरोर ना उपरी भागों ने पाने थी उपर राखों मां मदद रूप थाए। इथिलीन अनानस मां पुस्प सर्जन करवानी शर्वात मां उप्योगी जे। इथिफोन जे जलिय द्रावण मां त्वरी त्रीते सोसन पामे छे। अने एनी आ खास्यतने कारणे आपने वनस्पतिने पानी जेरे एने पीयत आपी। इथिलीन मुक्त करे अने आपनने एनी जे पोजिटिव असरोचे ए प्राप्त थाए। जेमके एथिफोन टामेटा तेमस सफर्जन जेवा फल मां परिपक्वतानो वेग वधारे छे। अने पुष्पो तेमज फल ना पतननी तीवरता दर्शावे छे। कपास, चैरी, अखरोट, अखरोटनो बाही हावरणने पातलू करवा माटे पन ये मदद करता छे। काकडी मा मादा पुष्पोनी संख्या मा वधार हो करे। देथी पाकनी उत्पादक्ता मा वधार हो थाई। काकडी मा एक गुरूही वनस पती छे। कि जेमा नर पुष्पने मादा पुष्पो अलग-अलग एकर छोड परावे। परन्तु मादा पुस्पनी संख्या वदारे होय तो आपणे वदू फ़ल उत्पदर मेड़ी सक्के जे इथी लिंद्वार आपणे शक्य बनावी सक्के छल्लो अंतस्त्राव चे एपसिसी कैसी एक कपासना छोडमा फ़ल पतन करता अंतस्त्राव तरीके शोधायो तेक सामन्य वनस्पती वृद्धी अवरो धक तरीके कारिय करे चे अने वनस्पती चया पच्चैने अवरो धे जे एपसिसी कैसी बीजना अंकुरणने पन अवरो धे जे बीजमा अंकुरण थवा माटेना चे आंत्रिक परिबलो जे ए आंतरिक परिबलो मां बे अंतस्त्रावों नी सांद्रता पर बे अंतस्त्रावों ना संकेन रणुपर ए निर्बर होई छे अन्तेमा एक छे जीब्रेली कैसी औने बीजों छे एपसेसी कैसी जियां सुधी बीजमा एपसिसी कैसिर नी हाजरी होई छे औने जीब्रेली कैसिर पूर्था प्रमाणमा नहा आवतो होई, त्यां सुधी बिजांकुरण थतू ना थी एले आपड़े एवो कई शक्किये के जीब्रेली कैसीड बीजांकुराण नी प्रक्रियाने प्रेरना रों अंतस्त्राव चे और एपसेसी कैसीड यानी विरोधा भासी अस्ताद अवे छे और जहां सुदी एपसेसीड बीजनी अंदर होई त्यां सुदी वनस्पति मां प्रेरित करे छे अने वनस्पतिने विवीद प्रकारना तणाव माटेनी सहन सिल्तामा वधरो करवानिक शम्ता बक्से छे आ कारंड सर एने तणाव अंतस्त्राव पन कहे छे अवे जरे उत्स्वेदनने प्रेरिनारा बाहिय परिबळो जेमके पवननी गतीकु बदारे होई तापमान उचु होई प्रकाश तीवर होई अब दा बाहिय परिबळो उत्स्वेदननी प्रक्रियाने प्रेरिनाराज परन्तु एवा समय वनस्पती मां जो जमिन मां थी पूर्ता प्रावन मां पाणी ना मेड़ावती हो तो ए समय वनस्पती ने उच्वेदन ए करू परवाड़े ए होत्तू ना थी और तेथी एवा समय एपसीसिक एसीड ने मदद आवे छे और एना परणा रंद्रने बंद करे जे ती करीने बाहिया परिबळो के जे उच्वेदन नी प्रक्रियाने भले प्रेरिना रहोई परन्तु एन्वा आंतरिक परिबळ वनस्पती मां उच्वेदन ने नियंत्रण मा राखे छे औने जलतान नी स्थिती सामय एने रक्षना पे छे एपसीसिक एसीड बीजना विकास परिपक्वता सुसुप्ता वगेरे मां महत्वनी भूमी का बजवे छे बीजनी सुसुप्ता प्रेरित करीने एपसीसिक एसीड बीजने सुस्क तेमज वृद्धी मांटे प तो ते वक्ते एपसीसीक एसीड नी हाजरी अमकुराण अटकावी राखू ये वनस्पती माटे फाइदा का रख्मन साबित थाईज गणी बदी परिस्तिती माँ एपसीसीक एसीड एजीब्रेली कैसीड माँ टेक प्रती रोधक भूमी का बजवे मैं अत्यारेज वाद करी के बीजमा जिब्रेली कैसीड नी हाजरी बीजांकुराण ने प्रक्रियाने प्रेरेजे अने एपसीसी कैसीड नी हाजरी बीजांकुराण ने अवरो देज आम आप बनने अंतस्त्राओ परस पर विरोधाबास कारे परेज हुए आपड़े जोई सुंग प्रकाश अहुदी वनस्पती पर एना व्रुद्धी विकास पर अने पुस्पसर जन पर प्रकाश ना समय गाणानी एक चोकस असर प्रवर्ती होई जे कोईक वनस्पती ने एना नियत समय करता संक्रांती समय करता वदारे समय माटे प्रकाश जोई जे तो कोईक वनस्पती एवी होई जे के जेने पोताना व्रुद्धी विकास माटे पोताना पुस्पसर जन माटे ओछा समय माटे प्रकाश नी जरूर होई जे अने किटिक वनस्पतियों एवी पन होई जे के जिने पोताना वृद्धी विकास के पुस्पसर्जन माटे प्रकास ना समय गालानी एना पर कोई असर थाती ना थी लांबा समय माटे प्रकास माडे दिर्ग समय माटे तो अपनेमा व्रुद्धी विकास अने पुस्पसर जन धाय अने जो टुक समय माटे प्रकास मडे तो अपनेमा व्रुद्धी विकास तो ये आधारे आपडें वनस्पतियोंने त्रान भागमा मेंची दिर्ग जीवी वनस्पतियो दिर्ग समय माटे प्रकास जोई एवी लगो दिवसीय वनस्पति दिर्ग दिवसीय वनस्पति और अने तटस्त दिवसी वनस्पति तो एनी बाद जोई समझो के नियत समय गाड़ों यह आपड़े राखे तो जे वनस्पति माँ पुस्प सरजन माटे ओचा समय माटे डार्क पिरियाड जोई एवी अन्दकार अने वदु समय माटे प्रकास पिरियाड जोई तो आवी वनस्पति ने आपड़े कई सुँ दिर्ग दिवसी वनस्पति के जेने वदु समय माटे प्रकास पिरियाड जोई औने ओचा समय माटे अन्दकार पिरियाड जोई के जे माँ प्रकास नू सातत्य होँ जरूरीज एक धरो प्रकास ने सतत्य मलवो जोई जो एमाँ वच्छे क्यां अन्दकार सर जाए तो आवी वनस्पति माँ पुस्प सर्जन थतू नथी पालक, मूलो, बीट जे दिर्गदीवी वनस्पतियो तरीके अपणे ने उल्लेखी सक्की बिजीमा स्थिती जरा जुदी लगू दिवसिया लगू दिवसिया वनस्पति आवनस्पतियो ने अहीं एनो संक्रांती बिडिया ढाखे तो एमा आ अंधकार अने आ प्रकाश तो आवी वनस्पतियो ने अंधकार वदारे मापा कावे जे अने पोताणों वरुद्धिविकास पूस्प सर्जन माटे एने अंधकार नू सात्यत्य जोई आमाक्षणी जो प्रकास सर जाए तो एना वरुद्धिविकास अने अंधकार उपर एनी असर थई सके आवी जे वनस्पति आने लगू दिवसीव वनस्पति कहिसुं चोखा, कपास, तमाकू, सोयाबीन आ प्रकानी वनस्पति औने त्रीजी आपड़े लईसुं तटस्त दिवसीव वनस्पति गमे तेवो प्रकास होई, गमे तिटला समय माटे अंधकार होई तो यने प्रकास्ना समय गाला नी कोई असर प्रवर्ती नथी एवी वनस्पति ने आपने ततस्त दीवसी वनस्पती कैसों तकस्त दीवसी वनस्पती ना उदरण ले ये तो टामे टा, सुर्य मुखी, वताण वगेरे तो आरीते प्रकासना समय गाळा साथे संबंधित वनस्पतीना वृद्धी विकास पर असर करे वनस्पतीमा पूस्पसर्जन नी प्रक्यविया पर असर करे एवी आ त्राण ग्रूप मा आपने वनस्पति ने महेची सक्ये दिर्ग दिवसी, लगू दिवसी औने तटस्त दिवसी फ्लोरीजन नामनू अंतहस्त्राव आना पाचल जवबदार छे के जे परण माथी प्रोरोणी कली का तरफ स्थाण दरित थाए छे आने वनस्पति मा एनी असर सरची पची जो ये वासंती करण वासंती करण वासंती करण नो अर्थ थाए छे के वनस्पति ने निश्चित समय माटे वनस्पति ना बीज ने निश्चित समय माटे एक नीचा तापमाने लई जवब औने एमा जडब थी बिजांकुरण प्रेरव औने जेती करी ने एमा जडब थी पुस्पा सर्जन पन त्यार बची क्रमी करिते थाए तो एन्हें वनस्पति ने नीचा ताप माने लई जाओ तो एक एवी रिते तेनी बात करिए के दाखला तरीके रुतु प्रमाने अपने वेचे तो वसंत रुतु माँ धारो के कोई बीच वसंत रुतु मा शियाडानू सिजननू बीज छे वनस्पति छे औने ए सियाडाना सिजननी आजे वनस्पतिमा एना बीजने आपने वसंत रुतु माँ वावेतर करिए तो वसंत रुतु माँ एनू वावेतर करता एमा अंकुरन थसे ने अने वनस्पतीमा आगल व्रुद्धी विकास थासेने, कारण के एने श्रियाळानी रुतु अन्नु कुलावेचे हाँ, पन धरोके आ बीजने एना सिजन प्रमाने लेके सरद रुतुमा एने अपड़े वावेतर करिये श्रद रुतुमा, के जे श्रियाळानी शर्वाद छे, श्रद रुतु ये श्रियाळानी सर्वाद छे ते वकाते जो एनु वावेतर करिये, तो वसंत रुतु सुधीमा एने पुष्प सर्जन थाई अने श्रियाडा माई चे ते पुतानी कूपडों किलावतू थाए अने ग्रिस्म सुधी माँ ए पुर्ण विक्सीत थाए ने पुष्प, फौल, बीज एना बद्धा जे अंगो चे ए विक्सी जाए अने आपने जे फौल नू के बीज नू उत्पादन जोई ते पन आपने प्राप्चताए पन आ अनिस्चित्ता ने आपने जो टालवी होई अने श्रियाडा ना बीज ने आपने उनाला मा एडले के वसंतनी शर्वात मा अने ग्रिस्म मा आपने उगाडवा होई अने तेज वखते न उनकरण कराव होई तो आवा बीज ने आपने नीचा ताप मा आपमाने लई जवा जोई ए अने एक थी 10 डिग्री सेंडिगेट जिटला तापमाने लई जई ए तो बीज ना आंत्रिक फिरफारो थता ए श्रियालानी स्थितीना मुलपुत ठंडी रुतुना बीज हो आचाता ए गरम रुतुमा पन आपने बाहिय त्यार पचीना बीजा प वनस्पति मां केटलिक वनस्पति हो गाजर, कोबीज तो अवी वनस्पति डुंगली के जे एक वर्से आपने प्रथम वर्से एनू आवेतर करू होई एना बीज रुप्या होई तो एनू पुस्पसर्जन नेक्स्ट यारे थतु होई जे ते वर्से ना थतु होई तो वासंती करणनी असर आपी ने नीचात आपमानी असर आपी ने आपड़े आ जड़पी पूस्पस सजने मा प्रेडाविश रकिए होई बाद करिये बीज सुसुप्तता तो बीज सुसुप्तता एटले सुंग तो मित्रो तमें जानता हसो के कोई पन बीज ने अपड़े जरे छोड उपर्थी कलेक्ट करी त्यारे एन जो तरताज रोपी देवा मा वेतो यूगता ना थी दर एक बीज ने पोतानों एक निश्चीत रेष्टिंग पेरियाड होज सुसुप्त अवस्ता होज अने ए अवस्ता दर्मियान ए पोताना आंत्रिक फेरफारो करी लेती होज अने त्यार पची ए अंकुरी थवा माटे तयार थाएज तो अवी बीज नी सुसुप्त था इटले सुँ तो के अंकुरन माटेना बद्धाज भाहिय परिबलो अवेलेबल होई हाजर होई छता बीज माँ अंकुरन नो थाए एने बीज सुसुप्त थाके वाई तो ए बीज सुसुप्त ना कारणों सकत अने कठन बीजावरण होई एपसेसिक एसीड जिवा अवरोधक रसान होई फिनोलिक एसीड पैराएपसेक एसीड अने अपरिपको ब्रून जिवा कारणों ने बीज सुसुप्त होई तो अवा बीज ना सुसुप्त दूर करवा सुन करी सकाए तो एनुँ बीजावरण अवरोधक होई तो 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 दूर करवा माटे यांत्रिक के भहती करिते काच पेपर तियने गसी ना कुजोए जेती करेने बीजावरण पातलू थाई, छिद्रिष्ट थाई, अने माँ पाणी दाकल थाई, अने एनी सुसुप्ता दूर थाई अथवा तो बीज ने खुब हलावा जो ये फ्लास्नी अंदर रेती साथ है, जेती करेने बीज शिद्र खुल्लू थाई, सुक्समजी वनी क्रिया बीजी द्वारापन सुसुप्ता तोड़ी सकाई, प्राणी ना पाच्चन मार्ग माथी पसार करेने पन सुसुप्ता अर्थे परियावराणियों परिस्तिति माँ फेरफाल लावी ने प्रकास अने तापमान जेवा परिबलनों उप्योग करीने पन बीज नी सुसुप्ता ता दूर करी सकाई, तो आर्थे आ बीज सुसुप्ता अने तेने नीवारवना उपाहे थेया, आसा थे आले सन पूर ना थाई छे, थेंक यू